आपके लिए चोटा सा टॉपिक प्रिपोजिशन से डिलेटिट तो हम देखेंगे प्रिपोजिशन में कुछ टाइप के कोश्चन होते हैं जो यहां पर आपसे कॉश्चन पेपर में पूछे जाते हैं वह कौन-कौन से मैं बता देता हूं देखें यह जो मैंने कुछ लिखा है ठीम की कैरेंड कि कि की मौथ होती है तो उसके क्या प्रीपोजिशन क्या आनीं चाहिए क्या नहीं वह ज़ए मैं सारी चीज», अपको बता देता हूं लिखा हूं इनलेस, इनलेस मतलब कोई बिमारी, डिसीज है कोई बिमारी, हंगर है, हंगर मतलब भूक, थ्रस्ट मतलब प्यास, ग्रीफ मतलब कोई दुख, शेम मतलब कोई शेम, clear हुआ, तो यह आपको सभी का वर्ड पता ही है, हंगर मतलब भूक, थ्रस्ट मतलब प्यास, तो कभी भी क किसी व्यक्ति की मृत्यु किसी व्यक्ति की मृत्युम्य अगर किसी इसीज हंगर फ्रस्ट respe या शेम की कारण हो जाते हैं तो आपको एक प्रिपोजिशन याद रखने क्या वो प्रिपोजिशन हों चाहिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और उसके लिए और किसी भी प्रिपोजिशन का यूज आपको बिलकुल भी नहीं करना है चलिए नेक्स पॉइंट अगर किसी व्यक्ति की मृत्य वूंड मतला कोई घाव मतला किसी के घाव हो गया और ज्यादे घाली उसने तो उसके मृत्य हो गई जब कभी वहम इन चार वर्ट का यूज करेंगे वोंड ओवर इटिंग ओवर ड्रिंकिंग या फूड पॉइसनिंग तो आपको हमेशन जो प्रिपोजिशन लगानी है वह है फ्रॉंग यह आपको याद रखनी है चलिए नेक देख लेते हैं तो उसमें कुछ लोग के आने चाहिए उसके लिए प्रीपरिशन आने चाहिए बाई वेरी वेरी इंपोर्टेंट ये भी आपको याद रखना है चलिए नेक्स चौप्थे पॉइंट पर चलते हैं यदि किसी व्यक्ति की मृत्यों नेगली जैंसी मतलब किसी चीज की लापरवाही से किसी चीज की लापरवाही से क्लियर हुआ के कारण के कारण किसी की मृत्यू जाती है तो जाएगा थूँए थूप प्री पोईशन आएगी चलिए नेक्स देख लेते हैं फिफ्फ पॉइंट है अगर किसी व्यक्ति की मृत्यों फिल्ड में मतलब कोई मैदान अगर कहीं वो लडाई कर रहा है जो भी एक्स वाईजट कोई चल रही है वहां पर मृति हो जाती है यह किसी कि कारण की मृत हो जाती है तो हमारी कोई एक प्रेपरशन होनी होनी चाहिए जो हम यहाँ लगाए और हमारा आनसर सही हो जाए तो मैं बदाता हूं जब कभी विए व एकशीडेंट पर किसी कि मदल्बू उसमें किसी की मृत्ति होती है तब हम वहाँ पे इन प्रिपरिशन का यूज करते हैं इसका in preparation का use करते हैं, चलिए next देखते हैं, for a country, अगर आपको पता है कोई patriotism है, मतलब patriot है और देश भक्त है और देश भक्ती के लिए उसने अपनी जान दे दिये, बेशक कोई वो सैनिक हो, कोई आर्मी का कोई भी बन्दा या कोई normal व्यक्ति भी हो जिसने कुछ भी देश के लिए किया हो, और वो उस दौरान, उसकी मृत्ति हो गई हो, तो for a country, मतलब किसी देश के लिए कोई व्यक्ति अगर अपनी जानने च्छावर कर देता है, तो हम वहाँ पे लगाते हैं, for preparation, क्या लगाते हैं, for, चलिए next देखते हैं, seventh point, with someone, with someone, मतलब आप किसी के साथ, मतल कि आजकल, जो cases हैं, वो couples मतलब आपस में, suicide कर लेते हैं, मन जाते हैं, जो भी x y z, तो इसके लिए आप क्या use करेंगे, with someone के लिए ही, यहाँ पे आ रहा है, with, तो उसके लिए आप preparation, use करेंगे, with, last देख लेते हैं, die in hardness, very very important, die in hardness क्यों होता है, जब किसी व्यक्ति की मृत् जब किसी व्यक्ति की मृत्यों, पद पर रहते हुए हो जाती है, कैसे, जैसे, एपी जी अब्दुल कराम को सभी जानते हैं, तो जब वो अपना last, मतलब जो भी speech दे रहे थे, तो वो अपने, मतलब, related to study ही दे रहे थे, तो उसी वक्त उनके मृत्यों हो गया, उसका मतलब hardness पर रहते हो, मतलब die in hardness, he died in hardness is the right answer, clear, तो यही सारी चीज़े हैं, आपको बस यह चीज़े याद रखनी है, पहले आएगी off, दूसरी from, तीसरी by, third is, fourth is through, through, sorry, in, for, with, और पद पर रहते हो इमिटती हो, तो यह पूरा direct आपको use करना है, I think इतना सब कुछ चीज़े clear हो गय है, so, चलिए, dear student, देख लेते हैं, यहाँ मैंने कुछ questions लिख दे हैं, related to died, मतलब जो किसी व्यक्ति की मृत्य होती है, तो उससे related मैंने कुछ questions लिख दिए हैं, तो पहले question की तरफ चलते हैं, people were saying that he died dash cancer, तो यहाँ देखिया, आपको cancer लिखा हुए, तो मैंने first, जो list का first, both a point उसमें लिखवाया था, अगर किसी व्यक्ति की मृत्यों disease से होती है, तो आपको यहाँ preparation लगानी है, तो preparation आपको बता है, बहुत सरी हो सकती है, at, on, in, for, with, through, यह सब चीज़े, तो आपको यहाँ पे fill करना है, तो यहाँ आचाहिए, people were saying that he died of cancer, very very important, ना कि he died with cancer, मतलब cancer के साथ, या died in cancer, died for cancer, नहीं, died of cancer, क्योंकि जब कभी भी कोई व्यक्ति किसी, मतलब किसी disease के कारण मनता है, तो उसके साथ off का use किया जाता है, चलिए, the great leader died, dash and harness, मतलब क्या होता है, जब किसी व्यक्ति की मृत्यों पद पर रहते हुए हो जैसे, जैसे मैंने यहाँ लिखा होगा मतलब जो भी है, तो उस टाइम उसके मृत्य हुई, तो इसका मतलब वो अपने कारेकाल के दोरान मार गया है, तो मर गया उस टाइम, तो हमने वही लिखा है, the great leader, leader died, dash, अब इसके अंदर pre-position के आने चाहिए, off, from, in, या with, तो देखेंगे हमी तो भई, off तो obviously नहीं कि जब हम किसी illness, disease की बात कर रहे हूं, तो आप देख लेते हैं, hardness की बात की गई थी, तो मैंने लिखवाय था, die in hardness, तो इधाना, answer आना चाहिए, end, तो ये सही है, क्यों, क्योंकि die in hardness का मतलब ही क्या होता है, पद पर रहते हुए, किसी व्यक्ति की मृत्य हो जाना, जैसे म आज अकबर है, वो अपने बेड पर मर गया, ठीकिना, तो यहाँ इदा देखे, फिट से वोई problem, off लगाये, from लगाये, in लगाये, with लगाये, तो देखे, जब कभी भी बैड पर मरने की बात होती है, बैड पर, तो हम क्या लगाते हैं, उसमें, in का यूज करते हैं, क्या ल चलिए, नेक्स्ट, रमेश, an ex-serviceman, died, dash, his country, तो फिर वोई, off, from, in, with, therefore, या through, इन में से कोई प्रिपोईशन आपको लगानी है, तो कितने सारी प्रिपोईशन हैं, चलिए, देख लेते, रमेश, an ex-serviceman, died, अब यह देखे, वो उसकी country के लिए मारा गये, तो मैंने ब तो उसको हम लगाते है, for his country is the right answer, clear, चलिए, देखे, I think she has died, dash, malaria, तो फिर से आगे कोई disease की बात हो रही है, कि उसकी जो मृत्यू है, किसी, मतलब disease मतलब malaria की कारण होई है, ना मृत्यू, तो फिर अभी मैंने बताया था, जब cancer के लिए off लगा था, तो यहां भी कहाएगा, आफ का यूस किया जाएगा, she has died of malaria is the right answer, चलिए, निक्स, राधा came to know, राधा को पता चला, that her grandfather died, dash, battle, अब भी मैंने बताया था, battle, यह field, यह bed पर मरने की बात हो, जैसे, किसी मैदान में, यह किसी युद्ध के मैदान में, अगर किसी की मत्यों जाते है, तो हम के लागते ह चलिए, निक्स, a 10-year-old boy died, dash, food poisoning in a school, चलिए, देख लेते हैं, जब मैंने बताया था, over eating, over drinking, जैसे, आपने ज्यादा खा लिया, ज्यादा पी लिया, या कुछ, food में कुछ जहर है, उसके वीज़े से, आपकी मृत्तियों जाती है, तो मैंने एक preparation बताया थी, क्या है वो preparation, of, from, in, with, for, or through, तो मैंने बताया था, तो आप लगाएंगे हाँ, from is the right answer, a 10-year-old boy died from food poisoning in a school, clear, I never knew, मुझे कभी नहीं पता चला, that my friend died, dash, violence, अब वाइलेंस की बात हो यह, वाइलेंस मनना किसी हिंसा का हो जाना है, किसी हिंसा के कारण, किसी व्यक्ति की मृत्ति हो जाना, त sorry, my friend died, dash, violence, तो इसके लिए आप क्या लगाएंगे, हिंसा के लिए मैं बताया था, n का यूस किया जाएगा, n violence, मतला, violence के लिए में मर गया है, न वो, more than 15 students died, dash, negligency in school, चलिए, more than 15 students, मतला, 15 से जाधा student, एक स्कूल में लापरवाही के कारण मर गए, लापरवाही आप समझत से हैं, carelessness के कारण मर गया है, तो फिर वोई, off, from, in, with, for, through, इन में से क्या आएगा, तो मैंने बताया था, negligency मतला, लापरवाही उसके साथ, हमेशा क्या आएगा, through, through, negligence is the right answer, चलिए, last question देख लेते हैं, 10 people died, dash, a gastry accident, फिर आपको लगा रहे, off, from, in, with, for, या, through, तो इद इक, accident में मरना, तो मैंने बताया था, कि कोई व्यक्ति, अगर किसी, accident में मर जाता है, तो क्या हैगा, in, a, gusty, accident, in, a, gusty, accident, इससे पहले, जो मैंने पूरा आपको बताया था, उसका एक, चार्ट अच्छे से बनाई है, mind में, उसे याद कर जाए, यहादा, copy में, note down करो, notes ब पाएंगे, और यहाँ कोई भी question आप easily deal कर पाएंगे, और यह इसी type के question आपके competitive exams में पूछे जाते हैं, जहाँ पर आपको फिर वही complications हो जाती कि, चार में से कौन्स ऑप्शन हो सकता है, तो आपको अगर accurate अगर याद है, तब ही आप इस चीज के लिए दाए, वरना, ऐसा आप उसे note कीजिए, और मुझे comment section में लिख कर की बता सकता है, अगर कुछ भी आपके, कुछ भी query है, कुछ भी issue है, तो चलते हैं आज के लिए इतना ही है, और next video हम जल्दी मिलेंगे, चोटी मोटी कोई video बनाएंगे, and please do subscribe my channel and don't forget to ring the bell icon that is given, okay, तो चलिए हम next video मिलते हैं, आज के लिए बाइबाइ, take care, good night to all of you.